हेलो दोस्तों वेल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल नूर देसी व्लोग कैसे हो आप सब लोग दोस्तों आज मैं आपको पैदल चलने के फायदे बताऊंगी कि हमें एक दिन में कितना पैदल चलना चाहिए और इसके हमें क्या बेनिफिट्स है क्यूंकि पहले के टाइम मे लोग कितना जादा पैदल चलते थे क्यूंकि उस टाइम पे इतने जादा साधन नहीं होते थे गाड़ियां वगारा नहीं होती थी तो वो कितने लोग तंदरूस्त रहते थे वेग्यानिकों कि ये की रिसर्च में पाया गया है कि जो लोग पैदल चलते थे वो औरों की हम कई बीमारियों से बच सकते हैं दोस्तों विज्यानिकों की उसी रिसर्च में पाया गया है कि हमें एक हफ्ते में कम से कम पांच घंटे या उसे जादा कदम चलना चाहिए और डोक्टरों का भी ये कहना है कि जब हम पैदल चलते हैं तो हमारे नसों के मतलब ब्लोकेश ह करती है वह खुल जाती है और हमारे फेफणों का संतूलन बना रहता है तो इसलिए हर डोक्टर हमें एक दिन में कम से कम आदा घंटा पैदल चलने की सला देता है यह थी पैदल चलने के फायदे तो आप कब से पैदल चलना शुरू कर रहे हो तो दोस्तों अगर आपको वी वीडियो के साथ मिलें कि तब तक के लिए बाइबाई एंड टेक कियर